इस वीडियो को देख लो, देखने के बाद तुरंत इस रेमेडी को तैयार करके आप अपने चेहरे पर लगा के और फिर 10-15 मिनट के बाद अपना चेहरा साफ कर लें, धो लें, फिर आप आईने के सामने देखिए और आप अपने फैमिली के किसी भी मेंबर से पूछ लेना कि आज आपका चेहरा कितना ग्लो कर रहा है। मेकअप करने की भी ज़रूरत आपको फिर नहीं पड़ेगी। तो पूरा वीडियो ध्यान से ज़रूर देखना और किसी भी तरह के आप वीडियो चाहते हैं तो मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप चेक करना, आपको हर तरह की प्लेलिस्ट मिलेगी, हर तरह के आपको वीडियो मिलेंगे। तो वीडियो पूरा ज़रूर देखना, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। तो फ्रेंड, इस रेमेडी को तैयार करने के लिए सिर्फ आपको 2-3 चीज़ों की ही ज़रूरत पड़ेगी, जो कि आपको आराम से मिल जाएगी, आपको पैसे भी खर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सबसे पहली चीज़, आपको कच्चा नारियल चाहिए। कच्चा नारियल आराम से आपको मार्केट में मिल जाएगा। कच्चा नारियल लेके आए, उसको आप किस लें, उसका दूध निकाल लें। एक चम्मच आपको दूध निकाल लेना है। एक चम्मच दूध में आपको सिर्फ एक पंखड़ी केसर की मिला देनी है। आप सोच रहे होंगे कि केसर बहुत महंगा है, क्रीमों से तो कई गुना सस्ता है। आप एक केसर की छोटी सी डिब्बी लेके आइए, आप मॉर्निंग टाइम में करिए और डेली चाहें तो डेली कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। 15 साल से जितने भी ऊपर वाले लड़का लड़कियां हैं सब इसको यूज़ कर सकते हैं। 30 मिनट के लिए नारियल के दूध में आप एक केसर की पंखड़ी को भिगो के रखिए, ठीक है। फिर इसके बाद आपको क्या करना है, एक आपको लाल गुलाब लेना है। लाल गुलाब की 5-6 पंखड़ियाँ आपको तोड़ लेनी है। 5-6 पंखड़ियाँ तोड़ के आपको एक कटोरी में उस मिल्क को, जो आपने नारियल का कच्चा दूध निकाला, उसमें 4-5 पंखड़ियाँ गुलाब के फूल की डाल दीजिए, ठीक है। फिर इसके बाद इन तीनों चीज़ों को मिक्स करने के बाद एक मिक्सर में इसको पीस लेना। पीसने के बाद एक फेस पैक बन के रेडी हो जाएगा। फिर उसको आप कटोरी में निकाल लीजिए और उसमें आपको सिर्फ एक चम्मच, केवल एक चम्मच शहद मिलानी है। आपकी रेमेडी तैयार है। थोड़ा सा आप उसमें पानी भी ऐड कर सकते हैं या फिर उसमें आप गुलाब जल भी मिला सकते हैं। हर तरह की स्किन के लिए ये सूट करेगा। फिर आपकी स्किन ऑयली हो या फिर ड्राई स्किन हो या फिर नॉर्मल स्किन हो, कोई भी इसको लगा सकता है। किसी भी तरह की आपकी फेस की स्किन पर प्रॉब्लम नहीं होगी। आपके चेहरे पर दाग धब्बे हैं, आपकी स्किन ढीली हो चुकी है या फिर आपकी स्किन से ग्लो ख़त्म हो चुकी है, आपका फेस गंदा बदसूरत दिखाई देने लगा है तो फिर गाइस इसको मॉर्निंग टाइम में कर लेना, पूरा दिन आपका चेहरा चमकता हुआ नज़र आएगा। इसको 15 मिनट के लिए अपने चेहरे पर इसको लगा के रखें और छाए में ही आपको सुखाना है। 15 मिनट के बाद नॉर्मल पानी से आप अपना चेहरा क्लीन कर लें, धो लें और 10-15 मिनट के बाद जब आपका फेस सूख जाए तो आईने के सामने आप खड़े हो जाएं, आपका चेहरा बेहद खूबसूरत नज़र आएगा। आपको यकीन ना हो तो आप अपने फैमिली के किसी भी मेंबर से पूछ लेना, कोई भी बताएगा आपका चेहरा बिना मेकअप के, बिना फेशियल के बहुत खूबसूरत दिख रहा है। तो गाइस इस तरह के वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो आज के लिए बस इतना ही, नमस्कार।